मित्रों नमस्कार। आज <clears throat> आज आपका स्वागत है और आज भी कुछ महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करेंगे। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को लेकर आज बहुत सारी खबरें हैं। आज सीबीआई ने उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में सीबीआई की विशेष अदालत में पेश किया और दोनों वकीलों की, यानी सीबीआई की तरफ से भी और मनीष सिसोदिया की तरफ से भी लंबी बहस चली और सीबीआई ने पाँच दिन के रिमांड की मांग की थी, जिसे कोर्ट ने स्वीकार कर लिया। मनीष सिसोदिया की तरफ से कहा गया कि जो शराब नीति को लेकर भ्रष्टाचार के आरोप में मनीष सिसोदिया पकड़े गए हैं, उसको एलजी ने मंजूरी दी थी और जब उन्होंने मंजूरी दी थी तब उन्होंने ऑब्जेक्शन नहीं किया था और अब वो ऑब्जेक्शन कर रहे हैं। तो कोर्ट ने कहा कि इसकी पूछताछ हो जानी चाहिए, पूछताछ से ही आगे चीज़ें पता लगेंगी, जो आरोप है उनमें कम से कम स्पष्टता आएगी। तो पाँच दिन अब मनीष सिसोदिया सीबीआई की कस्टडी में रहेंगे और उनसे तमाम पूछताछ होगी, क्योंकि कुछ तो शंकाएँ हैं, जैसे कि ऐसी क्या ज़रूरत थी कि गली गली मोहल्ले मोहल्ले शराब की दुकानें खुली। उस दौरान जब नई शराब पॉलिसी आई तो 840 नई दुकानें खुली, जबकि दिल्ली में लोगों ने उसका बड़ा विरोध किया और कहा कि शराब की दुकानें खोलने से माहौल ख़राब होगा, कॉलोनी में शराबी घूमेंगे। लेकिन इन लोगों ने नहीं माना, क्योंकि इन लोगों ने उन लोगों से बेनिफिट लिया हुआ था जिन लोगों ने को इनको दुकानें देनी थी। और जो शेयर था प्रॉफिट का जो सरकार को देना था वो भी इन्होंने 12 प्रतिशत से घटाकर आ, कम कर दिया था। तो इस तरह से कुछ इसमें डाउट क्लियर हो डाउट होते हैं कि ऐसा आ, आ, शराब पॉलिसी को लेके कुछ गड़बड़ हुआ है। तो अब पाँच दिन तक पूछताछ होगी, कौन कौन लोग उसमें शामिल हैं, जो आ, शराब नीति की जो कंप्यूटर था उस कंप्यूटर की हार्ड डिस्क कैसे डिलीट हुई। और हालांकि सीबीआई का दावा है कि उन्होंने उसको रिकवर कर लिया है, लेकिन इसमें पूछताछ तो होगी, पूछताछ होने के बाद पता लगेगा कि इसमें आगे क्या कार्रवाई करनी है। आज आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने देश भर में प्रदर्शन किया, जगह जगह जहां बीजेपी के हेडक्वार्टर हैं, बीजेपी के राज्यों के कार्यालय हैं, जिलों के कार्यालय हैं, उन सब जगह प्रदर्शन किए।
तो दिन भर आम आदमी पार्टी वालों को उठाना, फेंकना, गिराना, ये पुलिस वालों के आज नाक में दम होता रहा। तो ये मामला मुझे लगता है कि अभी पाँच दिन और चलेगा, जब तक कि या तो फिर पाँच दिन के बाद क्या पता कोर्ट उसे रिमांड को एक्सटेंड करे, जैसे सीबीआई डिमांड करेगी, और अगर एक्सटेंड करती है तो फिर वो सीबीआई मुख्यालय में रहेंगे। आज सीबीआई मुख्यालय के चारों तरफ पुलिस की सुरक्षा व्यवस्था थी ताकि आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता उस तरफ न जा सके। तो इसमें देखना है कि आगे इसमें क्या डेवलपमेंट होता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण खबर है वो अतीक अहमद को लेकर है, जो उत्तर प्रदेश के डॉन है, अभी जेल में बंद हैं और ऐसा आरोप है कि अभी दो दिन पहले उमेश पाल की जो हत्या हुई थी उसमें शक की सुई अतीक अहमद की तरफ जा रही थी और जो आज पुलिस ने दो इनकाउंटर किए, एक इनकाउंटर में तो जो अरबाज था, जो शूटर था, उसको इनकाउंटर कर दिया, वो आज ढेर हो गया। और दूसरा जो एक और आरोपी था उसको इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी से पकड़े, तो एक को धर दबोचा, उसको भी चोट लगी, वो भाग रहा था लेकिन वो गिर गया, उसको चोट लगी। और दूसरा एक जो अरबाज है वो पकड़ा गया। तो ये ये बड़ा डेवलपमेंट है। जैसे कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि जिन्होंने ऐसा काम किया है उनको हम मिट्टी में मिला देंगे, तो मुझे लगता है कि उन्होंने अपने वायदे के मुताबिक वो काम कर दिया है। और अपराधियों का तो इनकाउंटर ही इलाज है, क्योंकि वो कोर्ट में जाएंगे तो 20 साल 25 साल तक केस चढ़ते रहेंगे, अदालत जेल में जाएंगे तो जेल में वहीं से वो अपना राज चलाएंगे, वहीं से इनकाउंटर करेंगे, वहीं से वसूली करेंगे। तो इनका एक ही इलाज है, इनकाउंटर। आज प्रधानमंत्री ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पर अटैक किया और वो अटैक भी उन्होंने कर्नाटक में जाके ही किया। आज बी एस येदियुरप्पा से भी मिले मोदी, जो कि वहाँ कर्नाटक में चुनाव होने हैं। और आज जब वहाँ उन्होंने एक सभा को संबोधित किया तो उन्होंने कहा कि खड़गे सिर्फ नाम के ही कांग्रेस अध्यक्ष हैं, उनकी कमान किसी दूसरे के हाथ में है और वो रिमोट कंट्रोल से चल रहे हैं। इसके अलावा मित्रों, आज नॉर्थ ईस्ट में आज चुनाव हुए। नॉर्थ ईस्ट के एक राज्य जो त्रिपुरा का चुनाव था वो हो चुका है और आज नागालैंड और मेघालय का चुनाव हुआ।
तो इन दोनों जगह आज वोटिंग परसेंटेज बहुत अच्छा रहा और इसके साथ साथ आज पोल एग्जिट भी आ गए हैं और उन एग्जिट पोल के अनुसार तीनों राज्यों में जो साठ साठ सीटें हैं उनमें बीजेपी को मेघालय में तेरह सीटें, नागालैंड में इकतालीस सीटें और त्रिपुरा में पैंतीस सीटें मिल रही हैं। इसका मतलब यह है कि नागालैंड में और त्रिपुरा में बीजेपी की सरकार आ रही है, बीजेपी गठबंधन की सरकार आ रही है, जबकि त्रिपुरा में, मेघालय में ऐसा लगता है कि वो एक बड़ी ताकत बनकर उभरेगी, क्योंकि मेघालय में एनपीपी को पूरी तरह से तो नहीं पर हाँ सबसे बड़ी दल के रूप में आएगी। तो हंग असेंबली लग रही है मेघालय में, क्योंकि एनपीपी जो अभी भाजपा के सहयोग से सरकार चला रही है, भाजपा ने इस बार एनडीपीपी के साथ चुनाव लड़ा है, एनपीपी को छोड़ दिया था, तो बीस सीटें उन्हें मिली है और एनपीएफ को कोई सीट नहीं मिली, निर्दलियों को दस सीटें मिली हैं, कांग्रेस को छः सीटें मिली हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर एनपीपी को सरकार बनाने के लिए निर्दलियों का और कांग्रेस का सहयोग लेना पड़ेगा। नागालैंड में तो स्पष्ट लग रहा है क्लियर कट कि बीजेपी गठबंधन का सरकार वहाँ बन जाएगी, इकतालीस सीटें उन्हें मिल रही हैं, कांग्रेस को महज तीन सीटें मिलेंगी, एनपीएफ को चार और अन्य को पाँच। त्रिपुरा में भी बीजेपी की अभी सरकार है और मुझे ऐसा लगता है ये रिपीट होगी। साठ में से पैंतीस सीटें त्रिपुरा में बीजेपी को मिल रही हैं, कांग्रेस को तेरह सीटें मिल रही हैं और निर्दलियों को ग्यारह। तो इसका मतलब ये है कि जो कांग्रेस है, जो बीजेपी है, बीजेपी को इसमें बेनिफिट होने वाला है। और त्रिपुरा में अलग अलग पार्टियों के जो सर्वे हैं, जी न्यूज़ का कहना है कि उनतीस से छत्तीस सीटें मिलेगी, न्यूज़ एटीन का कहना है कि छत्तीस से पैंतालीस सीटें मिलेगी, इंडिया टुडे का कहना है कि छत्तीस से पैंतालीस, टाइम्स नाउ का कहना है कि इक्कीस से सैंतीस सीटें मिलेगी, यानी सरकार में आ ही रही है त्रिपुरा में। और इस तरह से मेघालय में थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि बीजेपी को लगभग ग्यारह सीटें मिल रही हैं और जो एनपीपी है उसे दो से इक्कीस सीटों के बीच में दिखाया गया है। टीवी एटीन तो न्यूज़ एटीन उसे छब्बीस सीट तक दिखा रहा है, यानी वहाँ हम हंग सीटें ही, हंग असेंबली ही आएगी। नागालैंड में बीजेपी को क्लियर कट वहाँ मेजोरिटी मिल रही है, करीबन पैंतीस से तैंतालीस प्रतिशत सीटें वहाँ आएंगी। तो मेघालय में वोटिंग सोलह फरवरी को, त्रिपुरा में सोलह फरवरी को हुआ था और मेघालय नागालैंड में आज हुआ था। नतीजे दो मार्च को डिक्लेयर किए जाएंगे, दो मार्च को आ, वहाँ से वहाँ काउंटिंग होने वाली तीनों राज्यों की एक साथ। तो नागालैंड में इनमें सब में तकरीबन पिचासी प्रतिशत के आसपास वोटिंग परसेंटेज रहा। इसके अलावा मित्रों, आज की एक और इंटरेस्टिंग खबर है कि प्रधानमंत्री ने आठ करोड़ से ज़्यादा किसानों को आज सोलह करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए, यानी जो पीएम किसान निधि है वो साल में तीन बार दो दो करोड़, दो दो हज़ार रुपये मिलते हैं किसानों को। तो प्रधानमंत्री एक नया कह सकते हैं, नया ही चलन है, इससे पहले किसी प्रधानमंत्री ने ऐसा नहीं किया कि वो हर चीज़ अपने हाथों से करना चाहते हैं। और ये स्कीम चूँकि प्रधानमंत्री किस, किसान निधि सम्मान निधि चल रही है, लेकिन वो हर बार अपने हाथों से किसानों के खातों में डालते हैं। इस बहाने खबरें छप जाती हैं, फ़ोटो छप जाती हैं, लोगों को याद आता है कि ये प्रधानमंत्री की तरफ से गिफ्ट दिया जा रहा है। तो ये तेरहवीं किस्त थी। इसके अलावा मित्रों, रैगिंग को लेकर दलित मेडिकल स्टूडेंट ने सुसाइड कर लिया है। तेलंगाना में पीजी के फर्स्ट ईयर छात्र ने सीनियर से परेशान होकर आत्महत्या कर दी है और ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक आया है। तो ये मामला अभी चलेगा क्योंकि रैगिंग तो पूरी तरह से प्रतिबंधित है, उसके बावजूद रैगिंग हो रही है और ख़ासकर ये मेडिकल और इंजीनियरिंग में ज़्यादा रैगिंग होती है। पवन खेड़ा जो कांग्रेस के नेता हैं, उनको असम पुलिस गिरफ्तार करने आई थी और उनको बड़ी नाटकीय तरीके से एयरपोर्ट में गिरफ्तार करने की उनको गिरफ्तार किया गया था। और जब उन्हें, लेकिन इस बीच कांग्रेस के वकील हैं मनीष, जो सीनियर लीडर हैं कांग्रेस के, वो सुप्रीम कोर्ट गए और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से राहत की मांग की और कहा कि उत्तर प्रदेश के जो लखनऊ है, इलाहाबाद है और असम में जो तीन एफ I R laws हुए इनको दिल्ली ट्रांसफ़र कर दिया जाए और एक ही जगह सुना जाए। तो उस कोर्ट ने राहत दी थी और आज उस पर सुनवाई होनी थी। तो आज असम और यूपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से समय मांगा है और अब ये शुक्रवार को अगली सुनवाई होगी। असल में पवन खेड़ा ने प्रधानमंत्री पर विवादित टिप्पणी की थी और उन्होंने तीन एफ I R उन पे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने प्रोटेक्शन दिया था और कहा था कि बयानबाजी ढंग से करें, ऐसी बयानबाजी न करें जैसे किसी की जो सम्मान है उसको ठेस पहुँचे। और तो पवन खेड़ा ने 20 फरवरी को दिल्ली में एक हिंडनबर्ग रिपोर्ट में कहा था कि जब अटल बिहारी वाजपेयी जेपीसी बना सकते हैं तो नरेंद्र दामोदर दामोदर दास मोदी को क्या समस्या है। नरेंद्र दामोदर दास मोदी को गौतम दास मोदी कहा था। तो गौतम दास मोदी यानी अडानी, उन्होंने उनके बाद उन्होंने उनके आसपास खड़े लोगों ने पूछा गौतम दास या दामोदर दास, तो उन्होंने कहा कि नाम भले ही दामोदर दास है, उनका काम गौतम दास है। हालाँकि बाद में उन्होंने सफाई दी कि प्रधान पर उन्हें कन्फ्यूजन था। जमानत के बाद खेड़ा बोले थे, बिना नोटिस के हुई गिरफ्तारी। और उन पर जो मुकदमे हैं वो 120 बी किसी भी अपराध को करने की साजिश करना, छः महीने की इसमें जेल है। एक सौ बावन बी सरकारी कामकाज में बाधा पहुंचाना, एक सौ तिरपन ए धर्म, भाषा और नस्ल के आधार पर नफरत फैलाना, एक सौ तिरपन बी राष्ट्रीय एकता के खिलाफ भाषण देना और 500 किसी भी व्यक्ति की मानहानि करना, 505 दो दो समुदायों के बीच दुश्मनी पैदा करना, 504 गाली गलौज करना। तो इतने सारे मुकदमे उन पर थोप दिए गए हैं। तो ये भी मामला गर्मा गर्म चल रहा है। आज शार्दुल क्रिकेटर, उनकी शादी हो गई है और आज उन्होंने वेडिंग सेरेमनी में उनकी पत्नी रितिका के साथ पहुँचे और रोहित और श्रेयस ने भी डांस किया। तो टीम इंडिया के ऑलराउंडर शार्दुल ठाकुर ने गर्लफ्रेंड मिताली पारुलकर से शादी कर ली है। ठाकुर ने सोमवार को महाराष्ट्र के करजत में शादी की। रोहित शर्मा, श्रेयस अय्यर, युजवेंद्र चहल की पत्नी धनश्री वर्मा समारोह में शामिल हुए। रोहित के साथ पत्नी रितिका भी पहुंची। मुंबई रणजी ट्रॉफी टीम के कोच अभिषेक नायर और दूसरे प्लेयर भी वहां पहुंचे। तो श्रेयस ठाकुर की आज शादी होगी और अभी मुझे लगता है दो तीन जो क्रिकेटरों की शादी हुई उसमें इनका भी नाम शामिल हो गया है। आज यूक्रेन के राष्ट्रपति।